अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है आसिफ नवाज़ और आप देख रहे हैं आपका अपना प्यारा YouTube channel I am teacher. आप हमारे चैनल को अपने यूट्यूब के सर्च बार पर जाके at the rate I am teacher thirty three लिखकर भी सर्च कर सकते हैं। तो आज का जो हमारा लेक्चर सीरीज़ है वो cs101 पर स्टार्ट होने जा रही है आफ्टर मिड टर्म, और ये हमारा पहला लेक्चर है आफ्टर मिड टर्म जो है module 82 to 84। ठीक है जी। हो सकता है जब आप ये हमारा लेक्चर ले रहे हों तो ये आपके जो मॉड्यूल्स हैं वो 110 तक गए हों, ये ज़रूरी नहीं, लेकिन हम आपको यहाँ डिटेल से आप बताएंगे। उससे पहले अगर आप तक आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें, साथ के बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दें और हमारी वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। हम यहाँ पर आपको एम, हम कॉन्सेप्ट देंगे इंशाअल्लाह ताला हर चीज़ का, और साथ साथ हम क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट जो होंगे पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से वो आपको बताएंगे। बेस्ट प्रिपरेशन होगी जी आपकी, लगा लें शर्त लगा लें, आपकी बेस्ट प्रिपरेशन होगी। चलें जी, अपने कोई वक्त ज़ाया किए बगैर अपने जो है ना वो पहले इस क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कहते हैं कि हमारे पास जो मलेशिया सॉफ्टवेयर है ना, जो कंप्यूटर पे अटैक करते हैं, उनकी हमारे पास कौन कौन सी कैटेगरीज हैं, वो कितनी तरह के हैं, तो हमारे पास चार तरह के होते हैं। सबसे पहले हमारे पास वायरस आता है, फिर हमारे पास वॉर्म्स आते हैं, फिर हमारे पास ट्रोजन हॉर्सेज आते हैं, फिर हमारे पास स्पाईवेयर्स आते हैं। अब वायरस क्या होता है, वायरस के बारे में जानते हैं कि हमारे पास वायरस जो होता है वो कैसे अटैक करता है किसी भी कंप्यूटर पर। तो इसमें क्या होता है कि वो किसी भी कंप्यूटर में जो पहला पहले से प्रोग्राम होता है ना उसमें चला जाता है, उसमें इंसर्ट कर दिया जाता है, और जब कभी आप उस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करते हो तो वो वायरस क्या हो जाता है, एग्जीक्यूट हो जाता है। सिंपल सी बात है जी, अगर आपके पास कोई भी वी एल सी है, मैं जाके उसमें अपना जो वायरस है वो इन्फेक्ट कर दूं तो क्या करेगा, जब भी आप वी एल सी को ओपन करेंगे तो उसमें जो है ना वो वायरस भी ओपन हो जाएगा, ये इसमें आ जाता है। चलें जी, अब अगला हमारे जो क्वेश्चन है कहता है कि what action can virus perform once executed. हमारे पास जो वायरस है वो कौन कौन से जो एक्शन है वो परफॉर्म कर सकते हैं। वो कहते हैं कि viruses can perform various action including trying to transfer themselves to other programs within the computer, degrading portion of the operating system, erasing mass storage, corrupting data and other programs. इसमें क्या होता है कि हो सकता है कि वो अगर वी एल सी में तो हो सकता है वो किसी और सॉफ्टवेयर में भी, जैसे पी पी टी है मेरे पास, हमारे पास ऑफिस हैं, उसमें वो वायरस जो है ना वो ट्रांसफ़र हो जाए। दूसरी बात ये है कि को, को, बहुत सारे पोर्शंस होते हैं जिनको डिग्रेड कर सकता है ऑपरेटिंग सिस्टम के। इसके अलावा हमारे पास जो मास स्टोरेज होता है, जितना भी हमारे पास डाटा होता है वो रिमूव कर सकता है और किसी भी डाटे को करप्ट कर सकता है, और इस तरह के बहुत से प्रोग्राम। तो ये हमारे पास वायरस बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होता है इस हवाले से, अगर वो इंसेक्ट हो जाए, इंसेक्ट हुए बगैर नहीं। अच्छा, कहता है कि हमारे पास वॉर्म क्या है, वॉर्म कैसे स्प्रेड होता है। वॉर्म कोई कीड़ा नहीं है, ये हमारे पास ऑटोनोम ऑटोनोमस प्रोग्राम है that transfer itself through a network, यानी ये नेटवर्क के ज़रिए क्या होता है, ये फैलता है। ठीक है, ये मतलब ये अगर को आ, ये नहीं कि आपने इंसर्ट करना है किसी प्रोग्राम में तभी फैलना है, ये हमारे पास नेटवर्क के ज़रिए फैलता है। Residing in computer and forwarding copies of itself To other computer it replicate itself और perform destructive action it's spread independently without relying on host programs. अच्छा, पहले में क्या था कि हमारे पास होस्ट प्रोग्राम था, जब हम इन इंसेक्ट करते थे तभी ये एग्जीक्यूट होता है, लेकिन ये क्या है, ये ऑटोनोमस है, यानी खुद ब खुद ये किसी भी प्रोग्राम में चला जाता है जब नेटवर्क के थ्रू, अगर हम नेटवर्क के थ्रू हम जुड़े हुए हैं किसी प्रोग्राम में तो एक भी प्रो एक भी लैपटॉप में या फिर एक ही नेटवर्क की एक डिवाइस में भी ये वायरस आ जाता है ना, वार्म आ जाता है, तो ये क्या हो सकता है, सारी डिवाइसेस को हार्म कर सकता है। तो ये बहुत ही ज़्यादा इस हवाले से ख़तरनाक है, आप कह सकते हैं वायरलेस है। अब ट्रोजन हमारे पास करैक्टरिस्टिक क्या है ट्रोजन की और कॉन्सिक्वेंसेस क्या है ट्रोजन हॉर्स की। ट्रोजन हॉर्स क्या है कि एक ऐसा प्रोग्राम है जो डिस्कस करता है itself as a desirable program. मतलब ये आपको एक प्रोग्राम की डिज़ायर है, जैसे आ, मुझे स्क्रीन रिकॉर्डर के डिज़ायर है, तो हमारे पास कुछ ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं जो कि वायरस होते हैं, होते वो स्क्रीन रिकॉर्डर है, हमें डिज़ायरेबल प्रोग्राम चाहिए और डिज़ायरेबल प्रोग्राम हो सकता है वो स्क्रीन रिकॉर्डर रिकॉर्डर की शक्ल में हो और वो उसी शक्ल में होता है, जैसे कि गेम गेम हो गए, यूटिलिटी पैकेजेस हो गए और इस तरह की काफ़ी ज़्यादा चीज़ें होती हैं जिसकी ट्रोजन वायरस जो है शक्ल ले लेता है। एक बार आपने उसे कंप्यूटर में परफॉर्म कर लिया ना, तो ये क्या होता है कि आपके ईमेल से भी अटैच हो जाता है किसी भी अननोन सोर्सेज, तो ये आपका ऑनलाइन डेटा भी एक्सेस कर सकता है, ऑफलाइन डाटा भी एक्सेस करता है, टोटल आपके कंप्यूटर को खुद ब खुद ये एक्सेस कर सकता है ट्रोजन हॉर्स, अगर आपने एक बार इसे इंस्टॉल कर लिया। चलें जी, नेक्स्ट हम अपने क्वेश्चन की झलक की तरफ चलते हैं कि हमारे पास spyware collect and report information. तो हमारे पास स्पाईवेयर्स हैं, वो कैसे कलेक्ट करते हैं और रिपोर्ट करते हैं किसी भी इंफॉर्मेशन को। अब वो क्या करते हैं कि reside a computer and collect information to activities on the computer at in reports this information back to bad attackers who initiated the attack. Spyware can be used for various purposes including building customer profiles और gathering sensitive information, password and credit card numbers. Spyware क्या होता है कि हमारे कंप्यूटर में चले जाते हैं तो हमारे पास जब जब हमारे पास जो हैकर होता है वो अटैक करता है ना, हमारा तभी तभी डाटा उसके पास जाता है। जैसे हमारे पास कोई भी कंप्यूटर है, वो कंप्यूटर में सेंसिटिव इंफॉर्मेशन है, अगर इसमें एक बार स्पाईवेयर दिया जाता है, स्पाई का मतलब ही होता है जासूस, और वो क्या करता है कि जब भी कोई सेंसिटिव इंफॉर्मेशन ओपन होती है, पासवर्ड लगाया जाता है, वो सारा का सारा डाटा क्या करता है, होस्ट को ट्रांसफ़र कर देता है, यानी जो उसको चलाने वाला होता है हैकर को। अब हमारे पास फिशिंग क्या होती है और ये कैसे ली जाती है। फिशिंग भी हमारे पास जो है ना वो फिशिंग क्या होती है और फिशिंग कैसे परफॉर्म की जाती है, देखते हैं जी। Phishing is a technique obtaining information exploiting by posing a legitimate entity and asking of a personal information. Phishing is often carried out via email where attackers Pretend to financial institutions, government bureau or law enforcement agency and ask the recipient to provide sensitive information that is suppose needed for legitimate purpose. इसमें क्या होता है, फिशिंग क्या होती है? अच्छा, फिशिंग ये चीज़ है कि अगर आप आपने देखा होगा कि आप काफ़ी ज़्यादा वेबसाइट में जाते हैं तो वहाँ क्या आता है कि फॉर्म भरें। फॉर्म में क्या होता है कि अपना नाम दें, ईमेल दें, कभी-कभी आपका पासवर्ड, आपका जो वो आईडी कार्ड का नंबर मांग लिया जाता है, कभी-कभी आपका पासवर्ड वगैरह मांग मांग लिए जाती हैं, आपका ईमेल लॉगिन मांग लिया जाता है, तो सारी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन। तो यही होता है कि आपको ईमेल के ज़रिए जो है ना वो आपसे जो ईमेल होता है, इस तरह काफ़ी ज़्यादा जो आपकी पर्सनल चीज़ें होती हैं उनको कैरी आउट किया जाता है किसी ना किसी चीज़ के थ्रू, तो इसे हम फिशिंग का नाम देते हैं। ठीक है जी। आगे जी हमारे पास क्या आता है कि explain the concept of Danny denial of service D O S attack. ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपने लाजमी इसे जो है ना वो करना है कि हमारे पास डी ओ एस अटैक क्या होता है। Denial of service attack involves overloading a computer with a large number of messages of request और a short period of a time, rendering it is enable to respond the limit request and disturb target normal operation and can potentially bring down our network और इंटरनेट सर्विस। इसमें क्या होता है कि हमारे पास एक ही वक्त में बहुत ज़्यादा मैसेजेस भेज दिए जाते हैं, एक Short Time पीरियड में बहुत ही ज़्यादा मैसेजेस भेज दिए जाते हैं और एक लार्ज नंबर मैसेजेस होने की वजह से हमारा नेटवर्क क्या हो जाता है या इंटरनेट सर्विस क्या हो जाती है, वो डाउन हो जाती है। सिंपल सी बात है जी। चलें जी हम नेक्स्ट अपने क्वेश्चन की तरफ चलते कहते हैं how does a denial service attack overload a computer. किसी भी कंप्यूटर को ओवरलोड करने के लिए डैनियल सर्विस कैसे किरदार अदा करती है, तो इसके आंसर की तरफ चलते हैं। कहता है denial service attack usually planned software और multiple unsuspecting computer forming a botnet I generate massive number of messages. When the attack is initiated, all these computers send a flood of messages to the target and overwhelming sources and rendering it. कहता है कि ये किसी ना आप कह सकते हैं सॉफ्टवेयर के ज़रिए, जैसे हमारे पास व्हाट्सएप है, व्हाट्सएप की मिसाल देता हूँ तो कई लोग ना थर्ड पार्टी व्हाट्सएप चलाते हैं, जैसे हमारे पास यो व्हाट्सएप होगी, गोल्ड व्हाट्सएप होगी, तो यहाँ पर एक ऑप्शन होता है कि आप एक वक्त में कितने मैसेजेस सेंड करना चाहते हैं। तो इसी तरह अटैकर्स क्या करते हैं, एक एक ही वक्त में, एक ही सेकंड में कोई हज़ार हा मैसेज, हज़ार नहीं ज़्यादा, कुछ ज़्यादा ही मैसेज सेंड कर देते हैं, जिसकी वजह से हमारे पास जो कंप्यूटर होता है वो ओवरलोड हो जाता है। चलें जी हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। What is the purpose of botnet in a denial of service attack. हमारे पास बोटनेट का जो होता है वो क्या किरदार होता है या क्या पर्पज़ होता है, क्या उसका मकसद होता है किसी डी ओ डी ओ एस में। कहता है botnet is network of compromised computers control by an attacker. It is denial of service attack and the attackers uses the botnet to send a large volume messages request to the Target amplifying the impact of the. अच्छा, इसमें क्या होता है कि बोटनेट एक ऐसा नेटवर्क है जो कंप्यूटर के ज़रिए चलाया जाता है और ये एम्पलीफाई करता है किसी भी मैसेज के अटैक को, यानी बढ़ा देता है, उसकी जो ताकत है ना वो बढ़ा देता है, तो इसे हम कहते हैं बोटनेट। चलें जी नेक्स्ट हम क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारे पास why is recommended to disconnect computer from the internet when is not in use. कहता है कि अगर आपके कंप्यूटर में आप कंप्यूटर यूज़ नहीं कर रहे तो क्यों ज़रूरी है कि आप उसे ना वो कर दें, डिस्कनेक्ट करते हैं। तो disconnecting computer from the internet when is not help reduce risk of unauthorized access and attacks. Once a computer is connected to the internet it can be targeted by the inter, uh, intruders uh, within a short span of a time and leaving the connected increasing chances of the exploitation. Uh, अब हमारे पास क्या कहता है कि अगर आप डिस्कनेक्ट कर देते हैं तो आपके पास जो रिस्क है वो कम हो जाता है कि कोई अनऑथराइज एक्सेस ना कर ले आप, और या फिर अटैक ना कर ले, आपका जो कंप्यूटर है वो हैक वगैरह ना कर ले। लेकिन अगर आपका इंटरनेट आ रहा है तो बहुत ही छोटे से टाइम में कोई भी अटैकर आपके कंप्यूटर पर अटैक करता है और बहुत सारे जो है ना वो इंक्रीज़ हो जाते हैं चांसेस कि वो अपने कंप्यूटर से कनेक्ट हो जाएगा। चलें जी नेक्स्ट हम चलते हैं। अगर हमारे पास कहता है कि what is primary impact of the spam और कंप्यूटर सिस्टम। हमारे पास स्पैम का कंप्यूटर सिस्टम पर आपको पता है स्पैम कॉल्स भी आती हैं, इस तरह से कई स्पैम मैसेजेस आते हैं, तो इसका इम्पैक्ट क्या है? Primary impact of is not overwhelming that the computer system but overwhelming the person receiving the spam. It can lead to the flood of unwanted ये ही चीज़ आ जाती है कि स्पैम वैसे तो हार्मफुल नहीं होता, लेकिन क्या होता है कि हमारे पास बहुत ज़्यादा फ्लड आने के लिए बहुत अनवांटेड जो ईमेल्स हैं उनके आने की वजह से हमारे पास मेलवेयर उसमें स्प्रेड हो सकता है, यानी उसमें कोई ना कोई आपके पास वायरस हो सकता है। अगर आप उसे तंग तंग आ गया, अगर आप उसे क्लिक कर दें और उसे एक्सेस दे दें तो वो वायरस की सूरत हो सकता है। कहता है how can spam contribute to spread of virus and other harmful service. तो जैसे मैं सॉफ्टवेयर, जैसा कि मैंने पहले बताया कि स्पैम क्या होते हैं कि वो वैसे तो ख़तरनाक नहीं होते, जैसे ही आप ईमेल से अटैच करते हो या फिर किसी चीज़ को क्लिक करते हो, किसी लिंक को क्लिक करते हो एक स्पैम मैसेज की, तो डाउनलोड होने के बाद वो आपके जो कंप्यूटर में वो एग्जीक्यूट हो जाता है। चलें जी, what is primary purpose of firewall. Firewall firewall का हमारे पास प्राइमरी पर्पज़ क्या होता है वो देख लेते हैं। तो फायरवॉल का जो प्राइमरी पर्पज़ होता है कि वो फ़िल्टर करता है नेटवर्क ट्रैफिक को, प्रिवेंट अनऑथराइज्ड एक्सेस और malicious activity blocking and allow the specific types of messages. अब देखें अगर आपके पास स्पेसिफिक मैसेजेस आ रहे हैं तो हमारे पास फायरवॉल क्या करेगी, उनको फ़िल्टर करके देखेगी जी इसमें कोई वायरस तो नहीं है। फ़र्ज़ करें आपको एक मैसेज आया तो उसे फ़िल्टर कर रही है कि ये जो लिंक यूज़ कर रहा है ये सही है कि नहीं। अगर आप उसे क्लिक करते हैं तो सबसे पहले वो अलाउ मांगेगी कि ये आपके अपने रिस्क पर है कि आप इसे अलाउ कर रहे हैं। तो आपने अपने कंप्यूटर में ऑन करके देखा होगा, विंडो सेवन में भी अक्सर फायर वॉल जो है ना वो सामने आ रही होती है। विंडो टेन में पहले ही वायरस होता है वो खुद ब खुद स्कैन कर देता है।
चलें जी, हम नेक्स्ट करते हैं how can firewall have to terminate a denial. हमारे पास जो डी ओ एस अटैक है, डी ओ एस आप अटैक पीछे पढ़ चुके हैं क्या था, और डी ओ एस अटैक को कैसे टर्मिनेट करती है। टर्मिनेट का मतलब होता है ख़त्म करना, ख़त्म करने में कैसे हेल्प करती है। तो firewall can block traffic from attacking computers terminating a service attack by the preventing malicious message from the reaching to the target. अब जिस टारगेट पे हमें पहुंचा रहे हैं तो फायरवॉल, फायरवॉल क्या करेगी, पहले ही उसे ब्लॉक कर देगी। इस तरह से हमारे पास क्या होगी, वो ट्रैफिक हमारे कंप्यूटर पे अटैक नहीं कर सकेगी या फिर हम उस लिंक का शिकार नहीं होंगे। तो ये फायरवॉल का हमारे पास है। कहता है what is the term of the pretending to be a member of the inside region of a network. तो हमारे पास इसमें जो इसका आंसर है देख लें, term of the pretending to be a member of inside region of a network is spoofing. तो हमारे पास ये क्या है, एक स्पूफिंग है। चलें जी नेक्स्ट हम कहते हैं what is the purpose of spam filter. Spam filter का क्या मकसद है, इसका यही मकसद है कि जो अनवांटेड स्पैम मैसेजेस हैं उन्हें ब्लॉक कर दिया जाए। अब मैं आपको एक बार वो क्वेश्चन दिखा देता हूँ, आप अच्छी तरह से इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसे देख सकते हैं। चलें जी नेक्स्ट चलते हैं कि हमारे पास कहता है कि हमारे पास जो है व्हाट इज़ प्रॉक्सी सर्वर। तो प्रॉक्सी सर्वर से एक सर्वर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपने लाजमी से जो है ना वो अच्छी तरह से पढ़ लेना है। Proxy server is a software unit that acts as the intermediate between the client and server and shielding the client from adverse action of the server and protecting the internal structure of the internet intranet. Proxy server क्या होता है कि एक क्लाइंट जो है और एक सर्वर जो है उसके दरमियान रिलेशनशिप बनाता है और शील्ड करता है कि कोई एक्शन ना हो कोई दूसरा। फ़र्ज़ करें कि हमारे एक प्रॉक्सी होती है आपके नेटवर्क की, तो आपने जहाँ पर कि अपने सर्वर को कनेक्ट करना है तो उस प्रॉक्सी की वजह से आप क्या करते हैं, किसी भी सर्वर को कनेक्ट कर सकते हैं और राइट सर्वर को कनेक्ट करते हैं। अगर प्रॉक्सी आपके पास ना हो तो हो सकता है रैंडम सर्वर को आप क्या कर लें, कनेक्ट कर लें। तो इस तरह से हमारे पास प्रॉक्सी सर्वर बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। चलें जी, how can proxy server help in filtering message. Filtering message को कैसे, मतलब ये जहाँ पर हमने पहुँचाना है, जिस बंदे को हमने सेंड करना है, प्रॉक्सी सर्वर क्या करेगा, उससे ही अलाउ करेगा, ठीक है। और किसी भी अनवांटेड या अननोन वायरस को वो क्या कर देगा, ब्लॉक कर देगा। पहले चेक करेगा ये कोई वायरस तो नहीं आ रहा, अगर वायरस आ रहा है तो उसे ब्लॉक कर देगा, अगर वायरस नहीं आ रहा तो उसे जो रिसीवर है उस तक आने देगा। तो यही इसका प्रॉक्सी सर्वर हमें फ़िल्टर करने में हेल्प करता है। What is purpose of auditing software in network environment. तो हमारे पास ऑडिटिंग सॉफ्टवेयर का क्या काम है नेटवर्क इन्वायरमेंट में, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है, लेकिन ये हेल्प करता है administrator detect to irregularity momentum message and analysing firewall activities. यानी ये सारा देखता है कि uh, जितनी भी प्रॉब्लम्स आ रही होती हैं फायरवॉल में वो देखता है, उसकी एक्टिविटी को देखता है और जो मॉनिटर करता है मैसेज ट्रैफिक को या फ़िल्टर करता है मैसेजेस को, उसको अच्छी तरह से जांच पड़ताल करता है। आप कह लें कि ये पीटी के तौर पे काम करता है, जैसे पीटी काम करता था ना वैसे ही काम करता है। What is the purpose of antivirus software? हमारे पास एंटीवायरस सॉफ्टवेयर का क्या काम है? एंटीवायरस सॉफ्टवेयर क्या करते हैं, डिटेक्ट करते हैं और अननोन वायरस को क्या करते हैं, रिमूव कर देते हैं। और जितने भी इन्फेक्शन वगैरह होते हैं उनको रिमूव करते जाते हैं और प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है और आपको प्रोटेक्शन देते हैं। जितने आपके पास मेलवेयर थ्रेट्स होते हैं, जितने भी ख़तरात होते हैं मेलवेयर के, कि ये ये वायरस आप पे कर सकता है। आपने अगर स्मैथ देव कर किया होगा अपने कंप्यूटर में, तो आप जैसे यूएसबी लगाते हैं, आप सबसे पहले स्कैन होता है, स्कैन होके देखा जाता है इसमें ये वायरस है जी, इसे डिलीट करते हैं उसी वक्त, वो खुद ब खुद डिलीट कर देता है। तो ये हमारे पास आ जाता है इसमें। चलें जी नेक्स्ट चलते हैं। What is the important of regularity update antivirus. So हमारे पास जो क्यों ज़रूरत है कि हम जो है ना वो एंटीवायरस को अपडेट करते रहें रेगुलरली। कहते हैं कि हो सकता है कि हमारे पास जो न्यू कंप्यूटर हो infection constantly emerge and requiring updated vaccine and regularly updating the antivirus software ensure that it is latest virus definition to detect the remove and new threats. कहता है कि हमारे पास जो एंटीवायरस से अपडेट करते रहना चाहिए। हो सकता है कि जो वायरस उसके अंदर आ गया हो वो इमर्ज करता जाए कॉन्स्टेंटली, तो जैसे जैसे हमारे पास जो एंटीवायरस है वो अपडेट हो जाएगा और उसकी चालों को समझता जाएगा और आखिर उसे रिमूव कर देगा, या फिर आप कह सकते हो उसे रोक के रखेगा। कहते हैं what are the some practices recommended for the computer user to maintain security. अगर आप सिक्योरिटी को मेंटेन रखना चाहते हैं तो उसमें कौन कौन से अमल हैं जो आपको करने चाहिए। Computer user should avoid the opening email attachment from unfamiliar source, download software from reliable sources and avoid respond to pop up ads and disconnected PCs from internet. अच्छा, इसमें चार पांच चीज़ें बताई गई हैं। सबसे पहले कि अपने पीसीज को इंटरनेट को डिस्कनेक्ट करें जब आपको ज़रूरत नहीं। दूसरी बात क्या है कि जो आपने वेबसाइट खोली होगी वहाँ पर पॉप अप एड्स आते हैं, ठीक है, यकदम आगे खुलते हैं, येस और नो वाले या फिर इस तरह से जितने, उनको आपने उनको आपने हाथ नहीं लगाना, कोशिश करनी है उनको जो क्रॉस वाला निशान होता है वहाँ से क्लियर कर रही है, उससे क्लिक नहीं करना। उसके अलावा जी आपने जितने सॉफ्टवेयर अपलोड करने हैं यानी डाउनलोड करने हैं, यानी आपने अडोब सॉफ्टवेयर अपलोड डाउनलोड करना तो उनकी ऑफिशियल वेबसाइट से जाके डाउनलोड करें, किसी थर्ड पार्टी वेबसाइट से डाउनलोड ना करें। इसके अलावा जितने भी अनफेयर ईमेल्स आते हैं उनको आपने क्लिक नहीं करना, उनसे अवॉइड करना ओपनिंग करने से। नेक्स्ट हमारे पास जाता है what is encryption use to protect data during the network transfer. अगर आप नेटवर्क ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो उसमें जो डाटा इनक्रप्ट होता है उसमें क्या है, encryption is use to ensure the confidentiality of data even if it falls in authorised hands and particularly during network transfer where message are relayed by the unknown identity. हमारे पास इनक्रप्शन आपने देखा होगा आजकल व्हाट्सएप में भी इनक्रप्शन आ चुकी है कि वन टू वन हमारे पास चैट होता है, कोई दूसरा बंदा आके उसे इफेक्ट नहीं कर सकता, तो इसे इनक्रप्शन का नाम देते हैं। वो इंश्योर करते हैं बहुत ही अपने कॉन्फिडेंस से कि आपका जो डाटा है ना वो अनऑथराइज्ड हैंड्स में नहीं जाएगा, किसी तीसरे बंदे के हाथ में नहीं जाएगा।
चलें जी नेक्स्ट चलते हैं। What is the source version of the H T T P called. हमारे पास जो सिक्योर वर्जन है एच टी टी पी की वो क्या कहलाता है? तो H T T P, H T T P S hyper text transfer protocol secure, ये इसका जो लेटेस्ट वर्जन है, सिक्योर वर्जन है जी H T T P. H T T P क्या है हमारे पास, ये अच्छी तरह से आपने याद कर लेनी है, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, और एस लगा दें तो इसका मतलब ये सिक्योर करता है। चलें जी नेक्स्ट चलते हैं, हमारे पास क्या कहते हैं, what is protocol system from the backbone of H T T P S. तो हमारे पास यहाँ पर जो इसका ऑप्शन है कहता है कि the protocol system known as the secure sockets layer हमारे पास from the backbone of H T T P S. और हमारे पास जो बैकबोन होती है एच टी टी पी एस की, उसकी जो सिक्योर आप कह सकते हैं सॉकेट्स होती हैं ना, या प्रोटोकॉल्स होते हैं, वो हमारे पास secure S S L secure socket layers होती हैं। तो आपने ये लाजमी याद कर लेनी है एब्रीवेशन, ये आ जाती हैं आराम सुकून से। चलें जी नेक्स्ट करते हैं, what is public key encryption. हमारे पास जो पब्लिक की इनक्रप्शन वो क्या है, public key encryption is a system that involves to use of two keys. हमारे पास पब्लिक की इनक्रप्शन है, दो कीज़ यूज़ करता है, जिसमें हम public key use to encrypt message and a private key required to decrypt of message. हमारे पास जो मैसेजेस हैं इनक्रप्ट करने के लिए, एनक्रिप्ट करने के लिए वो पब्लिक की है। और आपने देखा होगा व्हाट्सएप पे आजकल फीचर्स आया कि एक बंदा सिर्फ एक बार ही एक मैसेज को देख सकता है, वो ना उसका स्क्रीनशॉट ले सकता है, ना रिकॉर्ड कर सकता है, ना ही उसे दोबारा देख सकता है, वो डीक्रिप्ट मैसेज कर देते हैं। तो ये हमारे पास पब्लिक की इनक्रप्शन में आ जाते हैं, इसके दो टाइप्स हैं। चलें जी नेक्स्ट चलते हैं, हमारे पास what does public key encryption ensure message security. हमारे पास जो पब्लिक की इनक्रप्शन है वो कैसे यकीन दहानी करती है कि हमारे पास जो मैसेज सिक्योरिटी वो चाह रही है। कहते हैं with public key encryption the public key is distributed to potential senders allowing to encrypt messages only intended recipient वो hold the private key and can decrypt and access the message. कहता है कि हमारे पास जो पब्लिक की है वो सेंडर को देखती है कि सेंडर ने कहाँ पर भेजा है और अलाउ करती है इनक्रप्टेड मैसेज को। अब जो अ, हमारे पास इंटेंडेड रिसेप्टेंट होता है ना, जो जिसे रिसीव होनी होती है, वही उस प्राइवेट की को लगा के डिक्रप्ट कर सकता है उस मैसेज को और एक्सेस ले सकता है उस कंटेंट की। चलें जी नेक्स्ट हमारे पास what is the purpose of certified authorised in, हमारे पास जो सर्टिफाइड अथॉरिटीज़ होती हैं पब्लिक करप्शन में, उनका क्या पर्पज़ होता है? उनका पर्पज़ होता है कि आप ट्रस्ट जो है वो इस्टेब्लिश करें इंटरनेट साइट्स पे, that maintain accurate list of parties and their public keys and they provide certificate containing a party's name and public key ensuring that correct association of public keys with the parties. अब इसमें क्या होता है कि हमारे पास जितनी भी पार्टीज़ होती हैं उनकी इनक्रप्शन की पेश की जाती है और उनके सर्टिफाइड कंटेन किया जाता है उसके साथ, उनके नाम के साथ, ताकि लोगों का ट्रस्ट बढ़े इंटरनेट पर, उन्हें ये हो कि हमारा डाटा यहाँ पर महफूज है, इनक्रप्टेड है, ठीक है जी।
नेक्स्ट देखते हैं हमारे पास जो है how does encryption system contribute to authorization. ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन फिर भी आप देखना चाहते हैं तो एक बार इसे देख लें। चलें जी, how does the receipt verify the author, ये भी इतना ज़्यादा आपको कह सकते हैं कि इम्पोर्टेंट नहीं है, तो फिर भी मैं आपको इसका एक्सप्लेनेशन थोड़ी बहुत देता हूँ। तो इसमें कहता है कि हमारे पास the receipt uses the sender's public key to decrypt the digital signature and if decryption is successful the message consider to the authentic authentic because only holder of the private key could have procedure the encrypted signature. अच्छा, इनक्रप्टेड सिग्नेचर जो होते हैं, अगर आप किसी को सेंड कर रहे हैं तो उसके पास अगर आपके सिग्नेचर्स हैं तो ही वो ओपन कर सकेगा उस कंटेंट को, क्योंकि हमारे पास जो एल्गोरिदम है उसे कंफर्म हो जाता है कि आपने जो की यूज़ की है सिर्फ ऑथर ही क्या कर सकता है उसे वो सिग्नेचर यूज़ करके, हर एक बंदे के अपने सिग्नेचर होते हैं, वो सिग्नेचर यूज़ करके। जैसे मैं आपको इसकी मिसाल दे देता हूँ। मिसाल ये है कि अगर आप बैंक में जाते हो और पैसे निकालने, तो पैसे निकालने के लिए आपको अपने सिग्नेचर चाहिए, तो सिग्नेचर होंगे तो वो ऑथेंटिक मांगेंगे। अब मैं किसी और को चेक दे रहा हूँ, साथ में अपने सिग्नेचर दे रहा हूँ, तो अगर मैं अपने साथ सिग्नेचर दे रहा हूँ ना, तो इसका मतलब मैं उसे अपने सिग्नेचर दे रहा हूँ, वो ऑथेंटिक चेक है। अगर वो खुद मेरा चेक ले जाता है लेकिन सिग्नेचर नहीं लेके जाता तो वो ऑथेंटिक नहीं है। तो ये था जी आज का हमारा लेक्चर। उम्मीद है आपको इस लेक्चर की समझ आई होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। हमारे वीडियो को लाइक करना, सब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।